इसके अलावा खबरों वाले शेयर्स कौन कौन से आए हैं शरद?
जी बिल्कुल, Hudco फोकस में रहेगा। OFS जो है उनके होने वाली है सात परसेंट स्टेक के लिए, फ्लोर प्राइस सेवेंटी नाइन रुपीज़ का, यानी कि जो करंट मार्केट प्राइस है उससे बारह परसेंट के डिस्काउंट पे जो, लेकिन रिटेल निवेशकों के लिए OFS खुलेगा कल। लॉक इन पीरियड खत्म हो रहे दो कंपनीज के लिए, ट्रैक्सन टेक्नोलॉजी और आरआर केबल के लिए। ट्रैक्सन टेक्नोलॉजी में लगभग थर्टी एट परसेंट इक्विटी जो है प्रमोटर स्टेक की वो बाजार में आएगी। वही आरआर केबल की बात करें तो तीन परसेंट का फ्लोट आएगा बाजार में। बायोकॉन की जो आर्म है बायोकॉन बायोलॉजिक्स, उनको जो है उनकी मलेशिया प्लांट में ओ ए आई का सर्टिफिकेशन मिला। इसका मतलब होता है ऑफिशियल एक्शन इनिशिएटेड। जब ये ओवरऑल इनिशिएशन स्टार्ट होता है तो उससे क्या होता है कि कोई प्रोडक्ट अप्रूवल रहता है तो उसमें डिले देखने मिल सकता है, इसका मतलब नेगेटिव इम्पैक्ट। तेजस नेटवर्क्स की बात करें तो एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है। फाइबर कनेक्ट जो है उन्होंने पार्टनर किया है कंपनी के साथ, जहां पे वो डिप्लॉय करने वाले हैं end to end optical networks. अब ये इटली में होने वाला है। Mazagon Dock ने जो है लगभग तीन सौ दस करोड़ का एक शिपिंग कॉन्ट्रैक्ट लिया है। सी I D F C और I D F C first bank के जो मर्जर की प्रोसेस है वहाँ पे सी सी आई की अप्रूवल आ गई है। Bajaj Electricals को भी जो है ऑलमोस्ट साढ़े तीन सौ करोड़ का ऑर्डर आया है पावर ग्रिड की तरफ से। Zomato के लिए दो पॉजिटिव न्यूज़ है। सबसे पहला है कि I R C T C के साथ उन्होंने टाई अप कर लिया है, जहां पे वो सप्लाई और डिलीवरी करेंगे प्री ऑर्डर्ड मील्स। और दूसरा इंपॉर्टेंट जो है रब ऑफ देखने मिल सकता है वो है उनके कॉम्पिटिटर का जो है स्विगी। अब जो अनलिस्टेड मार्केट में या प्राइवेट इक्विटी स्पेस में हम कहें तो इन्वेस्को जो वन ऑफ द इन्वेस्टर्स है स्विगी में, उन्होंने अपने जो वैल्यूएशन है उसको बढ़ा दिया है। स्विगी का बयालीस परसेंट का हाइक दिया है लास्ट नंबर से, और अब जो है स्विगी का वैल्यूएशन seven point eight billion dollar हो जाता है। तो इस वैल्यूएशन के जो इम्प्रूवमेंट देखने के कारण जो है रब ऑफ इफेक्ट Zomato में भी देखने मिल सकता है, जो कि ऑलरेडी लिस्टेड है। ओरिएंट सीमेंट भी आखिर में स्टॉक फोकस रहेगा, जहां पे उनके प्रमोटर सी के बिरला जो है रिपोर्ट्स आ रही है कि उन्होंने अप्रोच की है अदानी ग्रुप को, जहां पे वो अपनी स्टेक बेच सकते हैं अपनी सीमेंट कंपनी में। अब ओरिएंट सीमेंट में प्रमोटर का स्टेक लगभग अड़तीस परसेंट का है, जिसका वैल्यू आता है फिफ्टीन हंड्रेड एंड फोर्टी करोड़ रुपीज़। तो इस स्टॉक में भी हमने तेज़ी पिछले तीन महीने में देखी भी है।
ओके, थैंक यू शरद ये सारी जानकारी देने के लिए। तो कोई भी खबर मिस नहीं होगी आपसे, एक के बाद एक इंपॉर्टेंट खबरें और उसका इम्पैक्ट, पूरा एनालिसिस शरद अभी आपको करके बता रहे थे। तो इन स्टॉक्स पर नजर रखिए। चलिए क्विकली नजर डाल लेते हैं कमोडिटी मार्केट पर। वहां पर जो रणनीति आ रही है वो एक एक करके आपके सामने रखेंगे। आ, हमारा संपर्क तो नहीं हो पा रहा है एनालिस्ट से, लेकिन केडिया कमोडिटी से अजय केडिया ने अपने कुछ रणनीति भेजी है, जिसमें कि पहला है सोने में उन्होंने खरीदारी करने की सलाह दी है 59,300 के टारगेट के लिए, स्टॉप लॉस होगा अट्ठावन हज़ार पाँच सौ का। और दूसरा है सिल्वर, यहाँ पर भी खरीदारी करके चलिए, इकतीस हज़ार आठ सौ के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। सोने चांदी में हमने अच्छी तेजी देखी, तेजी आगे भी जारी रह सकती है। कच्चे तेल में भी तेजी करने की सलाह है उनकी तरफ से, सात हज़ार तीन सौ पचास के लक्ष्य के लिए आप <coughs> कच्चे तेल में खरीदारी करके चलिए, स्टॉप लॉस होगा सात हज़ार एक सौ पच्चीस का। और जिंक में भी आ, बाइंग कॉल है 222 के टारगेट के लिए, स्टॉप लॉस होगा 216 का। ये बात हुई नॉन एग्री कमोडिटीज की। एग्री कमोडिटीज पर आए तो ग्वार अच्छा लग रहा है उन्हें खरीदारी करने के लिए, 5950 का लक्ष्य देख रहे हैं, स्टॉप लॉस होगा 5720 का। तो सभी स्पेस में खरीदारी करने की सलाह यहाँ पर अजय की तरफ से।